गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि करंट क्या होता है। आज तक हमने सिर्फ ये देखा है कि बिजली का जो तार होता है, इलेक्ट्रिसिटी का जो कंडक्टर वायर होता है, उसके अंदर वोल्टेज होता है, करंट होता है और हमारे घर बिजली आ रही है, बात ख़त्म। या फिर अगर स्टूडेंट हों हम तो हम देखते हैं कि करंट का formula I equals to V upon R या flow of current in a conductor या वोल्टेज पढ़ लेते हैं या रेसिस्टेंस पढ़ लेते हैं। हम उतने तक ही सीमित रहते हैं और हमें बस रट्टा मारने की हैबिट हो चुकी है कि करंट और वोल्टेज होते क्या हैं, बाकी हम रियलिटी नहीं समझना चाहते कि करंट और वोल्टेज हैं क्या। तो मैं आज बहुत ही सिंपल वे में आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि किसी भी कंडक्टर, किसी भी वायर, किसी भी एलिमेंट के अंदर करंट की भूमिका क्या है, कि करंट क्या होता है। एक बेसिकली और प्रैक्टिकल वे में मैं आज आपको बताता हूँ। देखिए, जैसे आप डेफिनेशन देख रहे हैं, the flow of free electrons, free electron या charge in a definite direction, निश्चित दिशा में, इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक करंट। हमें इस चीज़ से बिल्कुल भी लेना देना नहीं है, ये क्या लिख रहा है the flow of electric current, हमें समझ ही नहीं आ रहा है। ये तो साइंटिफिक लैंग्वेज हुई ना, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, हमें क्या पता है कि भाई क्या बोल रहा है। मैं आपको बहुत ही सिंपल वे में समझाने की कोशिश करूँगा। जैसे कि हमने एक बिजली का तार ले लिया, सपोज दैट ये जो बॉक्स है ये एक बिजली का वायर है, यानी इलेक्ट्रिसिटी का वायर है ये बॉक्स, और इसके अंदर हमने एक बैटरी फिट करी, ये बैटरी है, बैटरी फिट करी। जैसे ही बैटरी के एक टर्मिनल को माइनस की तरफ लगा दिया, इस तरफ लगा दिया और प्लस को इस तरफ अटैच कर दिया, तो आपने देखा होगा जब बैटरी को लगाते हैं तो बिजली का फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि बिजली आनी स्टार्ट हो जाती है किसी भी तार के अंदर, यानी बल्ब लगा दो तो बल्ब जलना स्टार्ट हो जाता है। तो जैसे ही हम बैटरी के टर्मिनल्स को अटैच करते हैं तो ये जो कंडक्टर है ना, ये जो बिजली का तार होता है, सपोज दैट ये तार दूसरी फिगर में दिखाने की कोशिश करूँगा, ये जो कंडक्टर तार है, बिजली का तार देख रहे होंगे आप, तो जो कोई भी एलिमेंट होता है ना, जैसे कि कॉपर है, एल्युमिनियम है, सिल्वर है, इन एलिमेंटों के अंदर छोटे-छोटे कण होते हैं, यानी बिजली के किसी भी चीज़ के अंदर छोटे-छोटे कण होते हैं, और जो कण होते हैं वही तो इलेक्ट्रॉन्स कहलाते हैं। आपने आज तक बहुत समझने की कोशिश की इलेक्ट्रॉन्स होते क्या हैं, लेकिन सिर्फ रट्टे पे रह गए, यानी बुक की लैंग्वेज में समझा, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स को रियलिटी में समझा नहीं। कोई भी मेटल बनता है, जैसे ये बॉक्स ले लो, तो इसके अंदर भी हजारों लाखों करोड़ों इलेक्ट्रॉन्स होंगे, यानी इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं उन्हीं की वजह से किसी भी चीज़ का फ्लो होता है। अगर हम किसी चीज़ को जलाते हैं तो ले उसके अंदर जो हीट, हीट का फ्लो होता है ना, यानी जो आग लग जाती है, वो भी इलेक्ट्रॉन्स के कारण ही होती है। वैसे ही तार के अंदर जो बिजली का फ्लो होता है, यानी विद्युत का फ्लो होता है, इलेक्ट्रिसिटी का, वो भी इलेक्ट्रॉन्स के कारण ही होता है। तो ये जो तार है इसके अंदर छोटे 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 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जैसे कि यहाँ फुल व्यू में दिखाया जाए, ये छोटे छोटे इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो इलेक्ट्रॉन की एक प्रॉपर्टी होती है, इलेक्ट्रॉन्स हमेशा छोटे से बड़े की तरफ भागते हैं। तो छोटा किसको माना जाता है फिजिक्स की लैंग्वेज में? नेगेटिव को, यानी कि नेगेटिव वाले पोटेंशियल को। पोटेंशियल क्या है? पोटेंशियल वो है जो वोल्टेज है।
छोटे, छोटा माना जाता है नेगेटिव को और बड़ा माना जाता है पॉजिटिव को। तो जो इलेक्ट्रॉन्स जैसे हम तार लगाते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स, अब हमने ये बैटरी ली, सपोज that ये बैटरी ले ली, ये बैटरी है, तो बैटरी में ये नहीं पता पॉजिटिव कौन सा नेगेटिव कौन सा, हमने सिर्फ लगा दिए। तो इलेक्ट्रॉन को समझ में आ जाता है कि नेगेटिव कौन सा पॉजिटिव कौन सा, वो हमेशा छोटे से बड़े की तरफ भागना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे इलेक्ट्रॉन से ये हमेशा ऐसे भागेंगे, ये नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, तो इलेक्ट्रॉन हमेशा छोटे से बड़े की तरफ भागेगा, यानी नेगेटिव टू पॉजिटिव। अब जैसे ये बैटरी है, इसके अंदर मैं आपको समझाऊं तो इलेक्ट्रॉन किसकी तरफ भाग रहा है, इलेक्ट्रॉन भाग रहा है नेगेटिव टू पॉजिटिव। जैसे ये इलेक्ट्रॉन्स है, ये यही तो, यही तो इलेक्ट्रॉन है, यानी अगर मैं इसको इलेक्ट्रॉन को इस सिंबल ना दिखा के ऐसे लिख दूं माइनस करके, तो तब भी तो इलेक्ट्रॉन ही है। तो इलेक्ट्रॉन छोटे से बड़े, छोटा ये हमारा माइनस, तो इससे इसकी तरफ जा रहा है ना, ये प्लस की तरफ, तो ये भाग रहा है छोटे से बड़े की तरफ। इलेक्ट्रॉन्स की प्रॉपर्टी ये होती है। इलेक्ट्रॉन्स होते क्या रियलिटी में, एक चार्ज होता है, एक कण होता है, इस कणों को इलेक्ट्रॉन के नाम से जाना जाता है, जिसको आप फिजिक्स में पढ़ते हो ना, minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, वही तो एक इलेक्ट्रॉन है। यानी वन इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन की वैल्यू होती है, एक इलेक्ट्रॉन बराबर होता है minus, minus one point six into ten to the power minus के नाइनटीन, माइनस के नाइनटीन कूलम्ब, यानी इतना इलेक्ट्रॉनिक चार्ज होता है एक इलेक्ट्रॉन के अंदर। तो अब आप समझ रहे होंगे कि इलेक्ट्रॉन की भूमिका क्या होती है किसी इलेक्ट्रिसिटी वायर के अंदर। अब, अब बात आती है कि करंट क्या होता है। यार हमने इलेक्ट्रॉन तो समझ लिया इलेक्ट्रिसिटी वायर के अंदर, करंट कैसे चलता है, करंट आता क्यों है बिजली के तार के अंदर। तो जिस रेट से इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं, सपोज that मैं एग्जांपल देके बताऊं, आप रोड पे जा रहे हो तो उस रोड को बोलते हैं कंडक्टर, यानी बिजली का तार से एक कंपेयर करो, जैसे कि कोई रोड है तो उसको आप बिजली का तार मान लीजिए, बिजली का तार मान लीजिए, और उस पर आप जा रहे हैं तो आप हैं इलेक्ट्रॉन, और जिस गति से आप जा रहे हैं, मतलब जितनी स्पीड से आप जा रहे हैं, वो कहलाता है करंट। जैसे ये रोड है, ये रोड है, यानी इलेक्ट्रॉन के लिए कोई रोड क्या कहलाएगी, तार ही तो कहलाएगा बिजली का। अब उस तार के अंदर से जो इलेक्ट्रॉन है, यानी कि जैसे हम लोग रोड पे जाते हैं वैसे ही इलेक्ट्रॉन अपनी रोड पे जाएँगे। तो जितनी स्पीड से दौड़ेंगे हम इस तार के अंदर, यानी ये इलेक्ट्रॉन जितनी स्पीड से दौड़ेंगे वही तो करंट कहलाएगा। अब डेफिनेशन क्या है, the flow of electron in an definite, यानी निश्चित, the flow of electron in an definite direction is known as electric current. यानी इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो यानी प्रवाह होना किसी एक निश्चित दिशा में और एक डेफिनेट यानी निश्चित दिशा में किसी रेट पर, वही तो इलेक्ट्रिक करंट कहलाता है। यानी कि जितनी गति से इलेक्ट्रॉन फ्लो होगा तार के अंदर, जितनी स्पीड से होगा, उसी स्पीड को लिख दिया जाता है चार ampere, दो ampere, यानी तीन ampere, इतनी गति के साथ इलेक्ट्रॉन तार के अंदर भाग रहा है यानी दौड़ रहा है।
तो ये हो जाता है हमारा इलेक्ट्रिक करंट, यानी द स्पीड, यानी rate, speed means rate, the speed of flow of free electrons in an conductor. यानी अगर मैं देसी भाषा में बोलूं तो तार के अंदर जितनी तेज दौड़ेगा इलेक्ट्रॉन उतना ही बोला जाएगा करंट। यानी कि चार, चार की स्पीड से दौड़ा है तो चार ampere बोल दिया जाएगा, पाँच की से पाँच ampere, छः की है। जैसे कि इंसान को बोलते हैं ना तीस किलोमीटर प्रति घंटे, दस किलोमीटर प्रति घंटे, जैसे बाइक की स्पीड को माप देते हैं एक सौ बीस किलोमीटर की स्पीड है भाई तो एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटे। वैसे ही फिजिक्स की लैंग्वेज में इलेक्ट्रॉन को लिख दिया जाता है चार ampere, चार ampere, यानी कि ampere उसकी यूनिट है जिससे दर्शाया जाता है चार की स्पीड से दौड़ रहा है। कहने का मतलब चार ampere को भी मैं अगर डिटेल में बताऊं, यानी फोर ampere प्रति सेकंड, यानी कि फॉर्मूले पे आ जाते हैं हम कि ये आता कहाँ से है चार ampere. अब जैसे इसको देख लीजिए, अब ये इलेक्ट्रॉन्स दौड़ रहे हैं तो उसी की वजह से करंट का फ्लो हो रहा है। अब जैसे मैं आपको बताऊं चार ampere आता कहाँ से है, जैसे करंट का फॉर्मूला है I equals to Q upon T, यानी कि चार इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन एक सेकंड के अंदर तार में फ्लो हो रहे हैं, यानी कि एक सेकंड में चार इलेक्ट्रॉन का प्रवाह हो रहा है। मैं हिंदी में बोलूं तो यानी कि एक सेकंड में चार इलेक्ट्रॉन भाग रहे हैं नेगेटिव टू पॉजिटिव, यानी lower potential to higher potential की तरफ एक सेकंड के अंदर चार इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं। ठीक है, चार से ज़्यादा नहीं जा रहे हैं, तो इसको बोल दिया जाएगा चार ampere. अगर पाँच जाएंगे तो पाँच ampere, छः जाएंगे एक सेकंड में तो छः ampere, अगर एक सेकंड में पंद्रह जाएंगे तो पंद्रह ampere. इसीलिए तो बोलते हैं the flow of electron at which rate in an definite direction is known as electric current. अब हम बोलते हैं कि करंट जो होता है हमेशा इलेक्ट्रॉन के अपोजिट में चलता है। तो इस फिगर में मैं बताऊं आपको, देखिए ये फिगर है, अब इसमें इलेक्ट्रॉन तो भागेंगे नेगेटिव टू पॉजिटिव, ये इलेक्ट्रॉन नेगेटिव टू पॉजिटिव जा रहा है, देख लीजिए इस फिगर में, लेकिन करंट इसके अपोजिट में क्यों जा रहा है, conventional current positive to negative की तरफ क्यों भाग रहा है, इस तरीके से यहाँ क्यों भाग रहा है। तो ये फिजिक्स की प्रॉपर्टी होती है, जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो हमेशा lower potential to higher potential चलते हैं, जबकि जो करंट होता है हमारा वो हमेशा हायर से लोअर पोटेंशियल की, यानी कि हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल, यानी पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ भागता है। तो ये फिजिक्स की प्रॉपर्टी के अनुसार लॉ पे काम करता है करंट का फ्लो होना किसी तार के अंदर। अब आपको समझ में आ गया होगा कि करंट क्या होता है। अब मैं आपको छोटे से व्यू में एक बात और बता दूं कि वोल्टेज क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस जो बोल देते हैं कि वोल्टेज कहाँ से आता है यार। देखिए वोल्टेज कुछ भी नहीं है, वोल्टेज एक धक्का है, एक प्रेशर है किसी भी तार में, यानी जितना आप प्रेशर लगाओगे उतनी ही गति के साथ करंट भागेगा। कहने का मतलब कोई लकड़ी का बॉक्स है यानी मेटल का बॉक्स है, इस पे आप कोई इंसान जितनी गति से यानी जितनी ताकत के साथ धक्का लगाएगा तो जितनी ताकत के साथ लगा रहा है तो इंसान क्या कहलाएगा? यहाँ इंसान जो है ये इंसान कहलाएगा वोल्टेज, और जितनी गति के साथ लगा रहा है तो उसी गति से तो भागेगा ये बॉक्स। तो जिस गति के साथ ये बॉक्स भाग रहा है वही तो करंट कहलाएगा। यानी कि किसी भी इलेक्ट्रिसिटी के क्षेत्र में वोल्टेज की क्या भूमिका है? वोल्टेज की भूमिका ऐसे है जैसे कोई इंसान किसी लकड़ी के टुकड़े को धक्का मार रहा है तो इंसान क्या है, वहाँ वोल्टेज है, और जिस गति के साथ वो टुकड़ा आगे की तरफ भाग रहा है या बॉक्स भाग रहा है वही तो करंट है जिस गति के साथ भाग रहा है। तो इंसान की भूमिका, जैसे हम काम करते हैं तो इंसान की भूमिका वोल्टेज की होती है, और जितना काम जिस गति के साथ हो रहा है वो भूमिका होती है करंट की। तो आपको वोल्टेज और करंट तो समझ में आ गए होंगे। और एक बात याद रखने वाली बात है, वोल्टेज जो होता है, वोल्टेज अप्लाइड करोगे किसी तार पे तभी करंट का फ्लो होगा। मान लो आप एक एग्जाम्पल ले लीजिए, आप साइकिल है, जब तक आप साइकिल में धक्का नहीं लगाओगे अपने पैरों से वो आगे कैसे बढ़ेगी? तो आप वोल्टेज हो साइकिल पे बैठे हुए और जितनी गति से वो भाग रही है वह उसका करंट है। यानी कि बोल दो 30 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से भाग रही है साइकिल, तो वो 30 ampere करंट बोल दिया जाता है। यानी धक्का लगाने वाला वोल्टेज होता है। अगर किसी तार पे आप वोल्टेज नहीं लगाओगे तो करंट आ ही नहीं सकता। जब तक आप प्रेशर ही अप्लाइड नहीं कर रहे, धक्का ही नहीं लगा रहे एक इलेक्ट्रॉन्स पे, यानी इलेक्ट्रॉन्स को धकेला जा रहा है ना। अब ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये इलेक्ट्रॉन है बहुत सारे किसी तार के अंदर, अब इनमें बहुत सारा धक्का लगा रहा है कोई, अब वो धक्का लगाने वाला कौन है? वो वोल्टेज है। वोल्टेज ने जब धक्का लगाया, ये आगे की तरफ भागे, ये आगे की तरफ भागे, तो तभी तो करंट आया। करंट उसी चीज़ को बोला जाता है जिस रेट के साथ ये भागते हैं आगे की तरफ। ठीक है सर। बाकी इस पीडीएफ में फॉर्मूले वगैरह हैं, फॉर्मूले का ज़्यादा महत्व नहीं होता है, सबसे बेस्ट होता है आप प्रैक्टिकली चीज़ को समझो कि प्रैक्टिकली वो चीज़ क्या कहना चाह रही है। तो मैं आपको एक फाइनली एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ कि ये तीन फॉर्मूले होते हैं फिर करंट के अंदर, ये आते कहाँ से हैं ये तीन फॉर्मूले? जैसे कि ये फॉर्मूला है I equals to D Q upon D, तो डी क्यू होता है small of flow of charge, माने छोटा सा चार्ज फ्लो करा के देखा, क्यू जहाँ भी डी लग जाए ना तो एक छोटा सा, यानी एक सेकंड में कितना चार्ज फ्लो हो रहा है, तो उसको लिख देते हैं I Q D Q upon D T, या लिखा आएगा I Q upon Q T. तो क्यू क्या है? चार्ज है, क्यू सिंबल होता है चार्ज का। चार्ज क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन्स। चार्ज हमेशा इलेक्ट्रॉन को ही तो बोला गया है। यानी इलेक्ट्रॉन एक सेकंड, टी फॉर टाइम, यानी electron flow in per unit time, एक सेकंड में कितने इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं वही तो करंट आएगा। करंट आई, आई क्या होता है? आई होता है I equals to Q upon T, I equals to Q upon T, यानी एक सेकंड के अंदर कितना चार्ज भाग रहा है वही तो करंट कहलाता है। तो ऐसे ये तीनों फॉर्मूले हैं, I equals to D Q upon D T, I equals to Q upon T.
ये सारे फॉर्मूले इसी तरीके से होते हैं। जैसे कि अब करंट का जो करंट का जो फॉर्मूला है वो हम ज़्यादातर जो लोग जानते हैं इन फॉर्मूलों को ना पढ़ के इस फॉर्मूले को पढ़ते हैं I equals to V upon R, V upon R. इसीलिए हमको समझ में नहीं आता, हमें इस फॉर्मूले से पहले डी क्यू वाले फॉर्मूले I equals to Q upon T, Q क्या है उसको समझना बहुत ज़रूरी है। तो यहीं से निकल के आती है ampere जो यूनिट होती है ना करंट की, करंट की यूनिट ampere आती कहाँ से, आपको ये समझना होगा कि ampere आया कहाँ से, जबकि क्यू अपॉन टी है फॉर्मूले में। तो, तो मैं आपको लिख के दिखा दूँ, आई बराबर I equals to Q upon T. तो क्यू की, क्यू की जो यूनिट होती है कूलाम्ब होती है, आप सबको पता है चार्ज की यूनिट कूलाम्ब होती है। और आपको ये भी पता है कि जो टाइम होता है टाइम की यूनिट सेकंड होती है। तो मैं इसको लिख दूं कूलाम्ब पर सेकंड, तो कूलाम्ब पर सेकंड को जो शॉर्ट फॉर्म में ampere लिख दिया जाता है। अगर आपसे कोई बोले कि करंट की यूनिट कूलाम्ब पर सेकंड होती है तो ये राइट होगी, कूलाम्ब पर सेकंड भी करंट की यूनिट होती है और कूलाम्ब पर सेकंड को ही ampere का नाम दे दिया जाता है, A M P, A M P R E लिख देते हैं ना, वन ampere. तो वन ampere जब भी कोई बोलेगा आपको समझना होगा one coulomb of charge flow in one second, यानी एक कूलाम्ब चार्ज एक सेकंड के अंदर आगे की तरफ भाग रहा है। तो एक कूलाम्ब चार्ज कितना होता है? एक कूलाम्ब चार्ज होता है 625 गुणा टेन टू दी पावर सोलह, सोलह, सोलह इलेक्ट्रॉन्स, इतना चार्ज होता है एक कूलाम्ब में, one point six into ten to the power सोलह इलेक्ट्रॉन्स। अब कहने का मतलब होगा एक कूलाम्ब के अंदर 625 गुणा टेन टू दी पावर सोलह इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं जब जाके एक कूलाम्ब चार्ज बनता है। जबकि अगर इलेक्ट्रॉन की बात करें तो वन इलेक्ट्रॉन के अंदर कितना चार्ज है, केवल माइनस के one point six into ten to the power minus के नाइनटीन कूलाम्ब होता है, माइनस के one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. यानी कि इलेक्ट्रॉन जो होता है ना वो बहुत छोटा होता है। अब बहुत सारे इलेक्ट्रॉन यानी 625 गुणे टेन टू दी पावर सोलह इलेक्ट्रॉन मिलकर, यानी कहने का मतलब ये हुआ इलेक्ट्रॉन्स का एक गट्ठर यानी कलेक्शन मिलके एक कूलाम्ब का निर्माण करता है। यानी एक सेकंड के अंदर अगर एक कूलाम्ब चार्ज फ्लो हो रहा है तो वो कहलाएगा one ampere of electric current flow in an in an metallic conductor copper के अंदर से। तो आपको समझ में आ गया होगा और मैं फिगर के माध्यम से समझाना चाहूँगा। देखिए इस तरीके से फ्लो होता है करंट का, हमेशा इलेक्ट्रॉन्स की ही महत्व होता है करंट के फ्लो होने में।
देखिए बैटरी लगाई, एक तरफ इलेक्ट्रॉन भाग रहे हैं, उसके अपोजिट दिशा में करंट भाग रहा है। ये direction of conventional current, direction of electron flow, direction of conventional current. तो कन्वेंशियल करंट क्यों बोला जाता है इसको? कन्वेंशियल इसलिए बोला जाता है, कन्वेंस में रियलिटी में होता क्या है आप समझ सकते हो। कन्वेंस होता है यात्रा करना, यानी कि स्कूलों की जो बस होता है उनको भी, या किसी बस वगैरह को, या जो भी टैक्सी है उसको कन्वेंस बोल देते हैं। कन्वेंस, कन्वेंस में होता है यात्रा करना, यानी यात्रा करने वाला करंट। करंट मिस होता है, current means flow of electron, यानी इलेक्ट्रॉन कितनी गति से भाग रहे हैं, यानी यात्रा कर रहे हैं। कन्वेंशियल से कंफ्यूज नहीं होना है, कन्वेंशियल मीन्स है यात्रा करना, ठीक है। Thank you so much. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें।